मैं बोलू मुझे भीगी हुई लड़कियां बहुत पसंद हैं क्योंकि भीगे हुए बदन में गुद्रत का करिश्मा नजर आता है मुझे कुछ नहीं होगा तेरे सलिम पर गोली चलाई मेंने चल्वाई मेरे अब मुझे कुछ हुआ बं शेपारात उराई मेने उन्वाई मेरे अब अपने मुझे कुछ हुआ जाओ, जोटे, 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 जोटे... जोटे! जल्मा... समीन! कुछ बोलू तुझ जानती है मैंने तुझे अगवा क्यों किया इसलिए कि पहले मैं चुमूंगा तेरे कालों को फिर तेरे होटों को फिर इस पेदाग जवानी पर मैं दाख लगाऊंगा कि दुनिया वाले ये समझें कि दिलावा ने तेरी इस्सत लूटकर तुझे खत पकत दिया ह equilib खुटिला अवडिला अवडिला छै warm कर दो लुड़ दो चैंग कर दो अुड़ कर दो दो कर दो कर दो फो वदरा फो लाइब कर दू़ हाव कि आखिए पर दूज्ट कि अखिए जिसद जलील हरकत में इसने हला को कसात दिया है उसकी सजा सिर्फ मौत है इसने पर दूज्ट कि अखिए पर दूज्ट कि अखिए पर दूज्ट कि अखिए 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 जिससाइब तुम्हारे का गातिल में चानता हूं तो मेरे बाप का कातिल गुल खान है यहीं बेर दिलावर गुल खान तो एक देक इसान है तुम्हारे तुम्हारे वालिट का गतल मैंने प्री खुजट दिखा है आतिश खान और गुल खान के कबिलों में आजकल दोस्ती बढ़ रही है और आज मैं उस दोस्ती को दुश्मनी में बतल दूगा लेकिन कैसे भाईजान अब थोड़ी देर में यहां से गुल खान और वो नहीं जानता कि जलाल खान उसका इंतजार कर रहा है पुल खान जलाल खान यहां क्या कर रहा है जलाल खान जलाल खान जलाल खान जलाल खान कोले कमीना किसे गोली जगाई इन पर जलाल खान आपने मुझे क्यों बुलाया था मैंने तुम्हें नहीं बुलाया था मैं तो शहर किसी काम से जा रहा था कि रास्ते में तुम्हें तुम्हें जलाल खान जलाल खान अब पड़ गई दुश्मनी की बुनियाद इस कतल का इल्जाम लगेगा गोल खान पर अल्ला माफ करे और मैं लोगों को भड़काऊंगा कि आतिश खान के बेहनोई का गातिल गुल खान है और फिर मैं सरदारों का सरदार बनकर हमेशा के लिए सारे कबिलों पर हकूमत करूंगा अब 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 अपने अब जान को कबरस्तान पहुंचाने के बाद हलाको की लाश को अंगाराखान के हवेले पहुंचा देना जी बिलावर आव सल्मा बहुत दूर जाना है दुनिया ने तुम पर तोहमतें लगाई अगर मेरा दिल नहीं मानता था मगर आज सल्मा के साथ तुम्हें देखकर अपने तज्रुबे पर मुझे शक हो रहा है कि तुम्हारी आखें पढ़ने में मैं धोका खा गया एक बार फरिष्टे धोका खा सकते हैं शाह साब आप नहीं मतलब शाह साथ आज मुझे सारे गुदाओं पर से परदा हटाना है इसलिए आप मेरे मामुजान और सरदार गुल खान को यहां बुलवाईए और मेरे आने का इंतजार कीजिए शल्मा आजओ बेटी जी शाह साथ इसलिए मारा मेरे बेटे का आजओ अलाह माख करें मैं खूल की लदी आबादूंगा काने वा तरिंदा काने वा जालिम जिसने इस बाद पर ये जुल किया पार एफाई जिसने इस बाद का सीना चल्नी चल्नी कर दिया शार रवाई मैं दिलावर कान ने किया इसका कुल मैंने किया तुन्हारा सीना चल्नीatri्र जोकि तुम-दुम my ने बाद के कात्र हो मरने से पहले कान खोलकर सुनने और आँखोलकर देख धिले दिलावर मैंने कटल किया था तेरे बाप का और मैं कटल करता रहूंगा कभी लों में फूट डालता रहूंगा और सर्दार बनकर जीता भी रहूंगा मरेंगे तुझ जैसे बेव को कि अगरा खान कि मैं तुझे नहीं मारूंगा तेरा फैसला आज कभी लोगे सरदार करेंगे कि अगरा बाइसे बनकर ताम ऑस्पा शला झाला जो अगको खाय समया रहूंगा औरामर्वा कैंगा जा समयार लोगे जो परे बालाता से युक्ताव हुआна गम्पीधे हें प्लिख मस में ख्लेफिजे कि की तरिफ रां राँटूgiving की तर रखिएουν! दर छॉर में पस्ति राँगर्ण निन फ्लिख रां अऐसे अआब premature आप दिनावर रुखा दिनावर रुखा दिनावर रुखा दिनावर ने मेरी क्या हलत बना दिया देखो मैं तुम सरदारों का सरदार हो गुल खान इसने सरीम पर गोली चलाई अल्ला ने उसे बचा लिया इसने कबिले के फैसले के खराब बंदु को उठाई और मैंने हुक्म दिया कि दिलावर खान को जान से मार दिया जाए उसे हुक्म का बतला दिया इस वैशी ने मुझसे इसने मेरे बेटे हलाकू को मार डाला फिर मेरे भाई राशिद खान को मार डाला और अब तुम लोगों के सामने जनील कर राये मुझे गुल खान खतम कर दो इस खुनी भेड़िये को वरना नजाने यह वैशी और कितनी लाशे ग्रादेगा बकवाज बंकराद कारू और सच बता क्सने चलाई थी गुली मेरे सलीम बेटे पर क्सने चलाई थी अलला माफ करे गुल खान तेरा बेटा मेरा बेटा है मैं उस पर कैसे गुली चला सकता हूँ सच बोल कमीने सिर्फ सच सच के सिवा कुछ न बोल बोल किसने चलवाई गोली सलीम पर बोल मैंने और किसने चलाई मेरे बेटे हला को ने बारात को बम से किसने उड़वाया मैंने अधिश खान, खुदा के लिए मुझे बचा अपनी बेहन के बेटे को रोक लो मुझे मान रादेगा मुझे बचा, अधिश खान मेरी बेटी सलमा को किसने अगवा किया था मेरे बेटे हला कुन है बोल, मेरे अपुजान का कातल कौन है मैंने ने बोल मैं अधिश खाह साब मैं खुण हों कातिल हम कुनैगार हूं अब आम कबलों पर हुकुमत करने के लिए मैंने सब कुश किया था मुझे माफ कर दे शाह साब, मुझे माफ कर दिये कि खुदा के लिए मुझे माफ कर दीजिए खुदा के लिए मुझे माफ कर दीजिए अंगारा खान तो कितना बदनसीब इंसान है शाह साप जैसे नेक इंसान ने भी तुझसे मूँ फिर लिया समस्ले CTD की ने भी तुचसे मुझे लिया कि लावर मसे मत्तमरना बिलावर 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 मंजमrist मारना खुदा कि ग्रव मुझे माफ कर दीजिए खुदा कि खुदा नाइ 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 कर Was कि अल्ला माफ करे बाबा खुदा हाफिज आज के बाद इस इलाके में हमारे कबिलों के बीच कभी कोई गोली नहीं चलेगी कि अब चारों तरफ सिर्फ अमन और महबत के फूल खिलेंगे शाह साब आमीन सुमामीन ट्यू्स कर दो कर दो कर दो कर दो